हिरा भाई मुलिश से तुम्हें चारों से गह रखाएं बचकर निकलने का कोई रास्ता नहीं हिरा भाई पुलिश ने तुम्हें चारों तरफ से गह रखाएं तुम्हारा यहां से बचके निकलना बहुत ही मुश्किल है अपने आपको कानून के हवाले कर दो पहले इस बच्ची को उसके मा के हवाले करना ही पड़ेगा रुक जाओ हिरा भाई अरे कहां चली गई तुम लोग यहां देखो मैं उस तरफ देपता हूं चुप हो जा मेरे बच्चे चुप हो जा मेरे बच्चे वो ना तेरी आवस से पुलिस आ जाएगी चुप हो जा मेरे बच्चे हुआ है है भगवान इसे कैसे चुक रहा हूं इस मंता का दोका देना ही पड़ेगा है भगवान मुझे माफ कर देना मैं इस मासुम बच्चे को मंता का दोका दे रहे हूं है अरे वाँ क्या नजारा है ऐसा नजारा तुझे अपनी अम्मा के गोद में देखने को नहीं मिला था क्या मिला था लेकिन कुवारी मा को पहली बार बच्चे को दूद पिलाते देख रहा हूँ अरे पहले मा बन जा फिर बच्चे वो दूद पिला ना मैं मा नहीं हुई तो क्या हुआ रहे मंता मेरे सीने में कूट कूट के भरी हुई है अच्छा दरोगा मंता से मत टकरा वरना तेरे अम्मा को तेरे भयानक मोद पर खून के आसूर होना पड़ेगा अरे इस बच्चे को मार कर मैं तुझे खून के आसूर उलाऊंगा हीरा बाई दूद्ध पिलाने का भाउश हो करना तुझे चल मैं तुझे मा बनाता हूँ रुक जाओ अस्लम खान लड़की की तरफ बड़े तो गोली मार दूगा यह हीरा बाई है डाकू हीरा बाई अरे इससे बड़ा डाकू तो तू है जो एक लड़की की इज़त पर डाका डालने चला है अरे हीरा बाई कहा गई यह लो बेहन तुम्हारा बच्चा यह रबाई तुमने अपनी जान पर खेल कर मेरे बच्चे को बचाया है भगवान करी तुम सदा खुश रहो